चलिए नमस्कार, अभी हम आ चुके हैं खेतों के बीच किसानों की परेशानी जानने। हम आपको बता दें कि अब किसान बेचारों का नाम हो चुका है। आप समझ नहीं सकते कि किसान अपने फसलों को अपने बाल बच्चे की तरह पोसते हैं, मगर जब फसल उपजाऊ नहीं हो पाते या किसी मौसम के कारण ख़राब हो जाती है तो कितना उनको तकलीफ़ होता होगा। तो इसलिए अब हम किसान को बेचारे कहेंगे, क्योंकि हर हर समय फसल की मार जो झेलते हैं वो जिनका नाम होता है वो है किसान। हम आपको दिखाना चाहेंगे, हमारे पीछे की तस्वीरें हैं, यहाँ जो खेत है बहुत सारे ऐसे खेत हैं जो मौसम की मार झेल रहे हैं। इसलिए हम आपको ये बात बता रहे हैं कि हम आपको बता दें कि पिछले दिनों में भी मौसम ख़राब हुआ था, जिस समय भी काफ़ी ओलावृष्टि हुई थी। और अभी हम आ चुके हैं उन्हीं सारी खेतों पर जो फिर आप समझ रहे हैं कि तीन दिनों का मौसम अलर्ट है, जो काफ़ी बारिश के साथ ओलावृष्टि होने की संभावना है, जो कि अभी मौसम ख़राब भी है। तो हमारे ये पीछे की तस्वीरें आप देख सकते हैं, जहाँ तक बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस बारिश से कि गेहूं के फसलों को भी फ़ायदा पहुंचेगा, मगर मेरा ये मानना है कि ये बारिश से एक तो दलहन की जो फसल है वो तो ख़राब है ही, मगर दूसरी ओर जो गेहूं की फसल है वो भी अब कहीं ना कहीं ख़राब होने के तौर पे है। दूसरी बात यह है कि ये जब हवा बहती है, जब सारे ये जब बारिश होती है तो गेहूं के फसल हवा के कारण सो जाते हैं। हमारे ये सोने का दृश्य हम आपको दिखाएंगे। सोने का मकसद इसलिए हम कह रहे हैं कि जब हवा बहने के कारण ये गेहूं की फसल जब सो जाती है तो ये ज़्यादा उपजाऊ नहीं हो पाती। तो कह ले ये बात कि किसान कहीं ना कहीं ये सारे कुल बातें मिलाकर कि किसान इस चीज़ का मार झेलते हैं। ये हमारे नीचे की तस्वीरें आप देख सकते हैं, हम उस जगह जगह पर खड़े हुए हैं और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे खेत हैं जिनका फसल सो चुका है। आप ये नहीं समझिए कि ये बारिश हो रहा है तो कहीं गेहूं के फसल को कहीं फ़ायदा पहुंच रहा होगा। एक तो दलहन की फसल वैसे, वैसे भी गायब है, उसके मार से तो किसान ऐसे ही परेशान है, और दूसरी ओर आ, ये खेतों का हालत आप देख ही सकते हैं, देख लीजिए खेतों का हालत। हम हमारे दिखाने का ये मकसद है कि किसानों को अगर आप बेचारा भी कहा जाए तो ये कोई बात नहीं। इसलिए हम बेचारा कह रहे हैं कि एक तो इतनी ये फसल लगाने में किसान अपनी इतनी मेहनत करता है, कहाँ से लाता है पैसे उधार लाकर ऐसे वैसे जाकर फसल उपजाऊ करते हैं। उसके बाद ये मौसम की ये बिन मौसम बरसात, ये बिन मौसम बारिश का ये मार झेलता है। तो आप दे आप देख ही रहे हैं, हम आपको दिखाना चाहेंगे। आ, यहाँ पर एक व्यक्ति भी खड़े हुए हैं, आ, ये काफ़ी निराश है अपने फसलों को लेकर, हम इनसे भी बात करेंगे। पहले हम आपको दिखा दें यहाँ की तस्वीरें, यहाँ पे बहुत सारी ऐसी खेत है जो फसल की मार से झेल रहे हैं। और तीसरी बात हम आपको ये ये बता दें कि अभी जो ये गेहूं के फसल का ये टाइम हो चुका था कि अभी ये इसमें गमड़ा अगर कहा जाए, देहाती भाषा में गमड़ा कहा जाता है, ये गमर चुका था, तो लाली भी अब आना चाहिए, क्योंकि अब महीने दिन के बाद गेहूं का पकना ये चालू हो जाएगा, महीने भर से कम समय में भी। मगर जहां तक अगर अभी हम देखें तो अभी ये इसमें ये गमड़ा भी नहीं है और गमड़ गमरा भी नहीं है। और दूसरी बात ये है कि ये अभी बिन मौसम के मार से, बरसात से ये फसल तरतरा रहा है। तो क्या ये सारी बातें ये कही जाए कि किस कहीं ना कहीं इस सारे चीज़ को लेकर किसान को ही परेशानी का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे हमारे साथी हैं जो किसानों की भी समस्या दिखाते हैं, मगर हमारा जो काम है वो ग्राउंड रिपोर्ट होता है। इसीलिए हम ग्राउंड रिपोर्ट करते हैं कि किसानों की क्या समस्या है और किसान क्या चाहते हैं। तो ये सारे ये पूरी बातें कुल मिलाकर मैं ये कह रहा हूँ कि किसान को अगर बेचारा अब अगर हम लोग कह रहे हैं तो ये भी कोई अब ये कोई कहने वाली बात नहीं रह गई, अब उनको बेचारा ही कहना पड़ेगा। ये फसलों की मार से बहुत सारे तो किसान अपना फसल भी रोपना छोड़ चुके हैं, लोग सब्जी उपजा रहे हैं। अगर सब्जी के भी अगर बात करें तो इस मौसम के मार से सब्जी के भी फसलों को भी ज़्यादा नुकसान पहुँचे। ये चारों तरफ की ये इतने हरे भरे आपको दिख रहे होंगे, मगर क्या यहाँ पर अगर आप आइएगा तो यहाँ पर क्या परेशानी है तभी आपको समझ में आएगा। आप देख ही रहे हैं कि सारे फसल यहाँ है जो सो चुके हैं। जो दलहन का खेत है वहाँ पर भी कुछ ज़्यादा दलहन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये मौसम की मार से ऐसे भी बेहाल है।